तोरपा पुलिस ने गांजा तस्करी करते मां बेटी को 20 किलो गांजा के साथ गिरफ्तार कर जेल भेजा है। बताया गया कि सिमडेगा जिला के जलडेगा थाना अंतर्गत गांगोटोली निवासी गीता देवी 45 वर्ष व गीता की बेटी 21 वर्षीय पिंकी कुमारी तस्करी के कार्य में शामिल थी। अवैध गांजा की खेप सिमडेगा से रांची चलने वाली मंत्री नामक यात्री बस से मिली है। खूंटी एसपी अमन कुमार को गुप्त सूचना मिली थी कि गांजा की तस्करी होने वाली है। इसके बाद सूचना के सत्यापन पर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी तोरपा क्रिस्टोफर केरकेट्टा के नेतृत्व में तोरपा थाना क्षेत्र के कुल्डा जंगल के समीप बस को रोककर छापामारी करने पर दो बैग में भरा 20 किलो गांजा के साथ दो महिला को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार दोनों मां बेटी के द्वारा जिस बैग में गांजा भरकर रखा गया था, उसके ऊपरी हिस्से पर सूखा मछली भी रखा गया था ताकि गांजा का महक लोगों को ना मिले। तस्कर मां बेटी पिछले तीन वर्षों से गांजा तस्करी के कार्य में शामिल रही है। गांजा की तस्करी सिमडेगा से पंजाब होने वाली थी। दोनों तस्कर सिमडेगा व उड़ीसा से सस्ती कीमत में गांजा खरीदकर पंजाब में बेचने का कार्य करते थे। वर्तमान में गीता व पिंकी करतारपुर पंजाब में रहते हैं। छापामारी टीम में थाना प्रभारी तोरपा मनीष कुमार, विवेक प्रशांत, विश्वजीत ठाकुर, महती बोईपाई, अंशीला भेंगरा, सेलवीना भेंगरा शामिल थी। गिरफ्तार दोनों महिला के पास से दो मोबाइल फोन व एक बैंक पासबुक भी पुलिस को बरामद हुआ है।
गुप्त सूचना पुलिस अधीक्षक खूंटी को मिली थी कि छः दो दो हज़ार चौबीस को सिमडेगा से जो बस चलती है, मंत्री बस, उसी में गांजा का तस्करी हो रहा है और उसी के द्वारा एक टीम गठित की गई। उसमें छापामारी दल में मेरे द्वारा नेतृत्व किया गया और आपका तोरपा से थोड़ा सा आगे ये कुल्हड़ कुल्डा जंगल है, उसी के समीप छापामारी की गई, बस को रोकी गई और वहाँ से करीब बीस के जी अवैध गांजा जब्त किया गया और उसमें दो महिलाएं उसका तस्करी कर रही थी। और जो बस में बैठी थी दोनों जन, अपने सीट के नीचे ही दो बैग रखा हुआ था, उसी में करीब बीस के जी अवैध गांजा जब्त किया गया। वो सेलो टेप से पैक किया हुआ था, करीब दो दस दस के जी पैकेट का था और दो स्क्रीन टच मोबाइल और पास पासबुक मिला है। उसमें छापामारी दल में मेरे साथ थाना प्रभारी मनीष कुमार पुवानी और पुवानी विवेक प्रशांत, पुवानी विश्वजीत कुमार तोरपा शामिल थे।
सर।
गांजा का तस्करी हमको लगता है कि वो सिमडेगा से आगे तक ला इधर लाया जा रहा था। यहाँ से सिमडेगा से रांची लाता, रांची से हमको लगता है कि जो एक एड्रेस मिला है पंजाब का, वहीं ले जाया जा ले जाया जाता दो महिलाओं के द्वारा।